Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ आप लोगों के लिए 4.2 जो चैप्टर है, 4.2 टॉपिक है, उसमें मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव यानी कि microbes in human welfare. Microbes का ह्यूमन के मानव कल्याण में, मतलब मनुष्य के कल्याण में माइक्रोब्स का क्या क्या रोल होता है और माइक्रोब्स का रोल मीन्स कुछ हानिकारक भी और कुछ लाभदायक भी, तो ये क्या रोल प्ले करते हैं माइक्रोब्स हमारे लाइफ में। तो सबसे पहले ये जानना होगा कि माइक्रोब्स क्या होते हैं। माइक्रोब्स एक ऐसे सूक्ष्म जीव होते हैं जिसको एक बहुत शक्तिशाली माइक्रोस्कोप से या कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट से देखा जाता है जो बिल्कुल हमारे आंखों से नहीं दिखते हैं और जो हमारे प्रेजेंस में रहकर कभी हानि तो कभी लाभ का काम करते हैं। ठीक है, माइक्रोब्स यानी कि जीवाणु भी हो सकते हैं, फंगी, विषाणु और ये सबको ही सूक्ष्मजीव कहा जाता है, जिन्हें केवल सूक्ष्मदर्शी या बहुत ज़्यादा शक्तिशाली पावरफुल मैग्नीफाइंग या फिर माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। ये जैसे बहुत सारे माइक्रोब्स का आपने देखा होगा ना कि दूध से दही जमने में, पनीर में, पेनिसिलिन में, सिरका में, जूट के रेशों को चमकाने के लिए और बैक्टीरियोफेज विषाणु जो कलरा, टाइफॉइड, डिसेंट्री आदि रोगों से बचाने के लिए, ईस्ट, फंगी बेकरी एवं शराब उद्योग में भी, चाहे राइजोबियम की भूमि, जो राइजोबियम भूमि होती है उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए, यानी जितना फर्टिलाइजेशन बढ़ाने के लिए, इस तरह से मानव कल्याण में मनुष्य के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी भी होते हैं और सहयोगी भी होते हैं। हम लोग माइक्रोब्स को ऐसे लिख सकते हैं। माइक्रोब्स क्या होते हैं? What is microbes? And extremely small living things that you can only see with a special piece of equipment and that can cause disease. और ऐसा भी हो सकता है कि वो डिजीज़ भी आ, उत्पन्न कर सकते हैं, डिजीज़ के भी कारण, रोगों के कारण भी हो सकते हैं और बहुत सारे ऐसे लाभदायी भी हो सकते हैं, तो उनको माइक्रोब्स कहा माइक्रोब्स कहा जाता है। अब यहाँ पे आ रहा है क्या कि बायो बायोलॉजिकल एजेंट्स क्या होते हैं, तो उसके बारे में पहले जानिए कि फसलों को नष्ट करने वाले कीड़े मकोड़े, जिनको क्या कहा जाता है, फसलों को नष्ट करने वाले को पेस्ट कहा जाता है। ऐसे बहुत सारे कीड़े मकोड़े होते हैं ना जो फसलों को नष्ट करते हैं। फिर फसलों में रोग उत्पन्न करने वाले को जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको पैथोजेंस कहा जाता है। बहुत सारे पैथोजेंस का हमला होता है जिसके कारण क्या होता है कि हमारी फसलें बर्बाद हो जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं। और खेतों में जो अनावश्यक रूप से जो जिसको हम लोग नहीं चाहते हैं, जो बीज के साथ साथ घासें उगाती हैं, उनको हम लोग क्या कहा जाता है, वीड्स कहा जाता है। तो ऐसे सूक्ष्म जीवधारियों के उपयोग को नियंत्रित करने की प्रक्रिया को ही जैविक नियंत्रण या बायोलॉजिकल कंट्रोल कहा जाता है। जैसे कि आपके नीचे स्क्रीन में दिख रहा हो यहाँ पर कि what is biological control, biological control किसको कहा जाता है। बायोलॉजिकल कंट्रोल is the use of, यहाँ मैं थोड़ा और बड़ा कर देती हूँ, is the use by human of beneficial insects such as pathogens, fungi and viruses to protect या अनवांटेड इंसेक्ट्स, वीड और डिजीज। तो इनसे क्या करता है, बायोलॉजिकल कंट्रोल का यूज़ मनुष्य के किस पर किया जाता है, कुछ लाभदायक कामों के लिए किया जाता है, उनको बायोलॉजिकल कंट्रोल कहा जाता है। और बायोलॉजिकल एजेंट्स क्या होते हैं कि a substance that is made from living organisms, एक ऐसा एक ऐसा पदार्थ जो कि बन, बनाया जाता है लिविंग ऑर्गेनिज्म से और इट्स प्रोडक्शन, उसका प्रोडक्शन किया जाता है बहुत बड़े पैमाने पर और यूज़ किया जाता है is the prevention of diagnosis और ट्रीटमेंट ऑफ, जैसे कि कैंसर वगैरह के ट्रीटमेंट में भी इसका यूज़ किया जाता है और और अदर डिजीज़ में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो ये तो मनुष्य के लिए हुआ, फसलों के लिए भी ऐसा भी बहुत सारे बड़े पैमानों पर बहुत तरह की तकनीकी का यूज़ करके फसलों को बर्बाद होने से नष्ट ऐसे बचाया जाता है। तो हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जैव नियंत्रण के लिए जो जैव नियंत्रण नियंत्रण है उनके प्रयोग के लिए सूक्ष्म जीवधारियों में जैसे जीवाणु, विषाणु, कवक या फंगी, फंगाई या एक कोशिकीय जंतु भी शामिल होते हैं जैव नियंत्रण के लिए। इनमें से कुछ का उपयोग बड़े पैमाने पर किया जाता है, वो इसलिए किया जाता है ताकि इनसे हमारी सुरक्षा हो सके, हमारे फसलों की सुरक्षा हो सके, उसका बड़े पैमाने पर खेती की जा सके और जो बड़े पैमाने पर इस तरह से खेती हो रही है उन सब फसलों को बचाया जा सके। तो जैव नियंत्रण कार्य यानी बायोलॉजिकल बायो कंट्रोल एजेंट्स का उपयोग मुख्यतः फसलों की क्षति पहुंचाने वाले, जो फसलों के ऊपर जो कीट मकोड़े होते हैं तो उनको क्षति पहुंचाने के लिए या कीट नियंत्रण में किया जाता है। कभी-कभी खेतों में जैसे ऐसे अनावश्यक खेत फसलें होती हैं या फसलों के ऊपर बीमारियां होती हैं, इनका भी नियंत्रित करने के लिए यूज किया जाता है। उसी तरह से विषाणु, जीवाणु या कवक हुआ या फंगाई हुआ, एक कोशिकीय जंतु हुआ, दीमक जैसे जंतुओं, दीमक बहुत सारे ऐसे होते हैं जो बहुत धीरे धीरे बहुत सारे पौधों को भी नुकसान पहुंचाते हैं और बहुत से बड़े बड़े चीज़ों को भी खा जाते हैं, जिसको माइट्स कहा जाता है। प्रयोग कर विभिन्न प्रकार के कीटों को नियंत्रित में किया जाता है, नियंत्रण नियंत्रित करने में किया जाता है, जो पेड़ पौधों और पशुओं दोनों के लिए, दोनों पर आक्रमण कर उन्हें क्षति पहुँचाते हैं। जब विषाणु होते हैं यानी वायरस होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, फंगाई होते हैं, ये सब क्या करते हैं, ये तो पशुओं पर भी नुकसान पहुंचाते हैं और पेड़ पौधों पर भी नुकसान पहुंचाते हैं। तो भारत में कीड़े मकोड़े नाशकों को क्या कहा जाता है, वे सूक्ष्म जीव जो कीटों को नियंत्रित करते हैं उन्हें बायो इंसेक्टिसाइड्स कहा जाता है। और बायो पेस्टिसाइड्स किसको कहा जाता है, जैव जैव नियंत्रण, यानी कि जितने भी जैव नियंत्रक, जैसे आप लोगों को पता, पहले बताया गया जैव नियंत्रण क्या होता है, जैव नियंत्रण के कारकों को जो जैव क्रिया जैसे कीड़ा मकोड़ा, बहुत सारे ऐसे कीड़े मकोड़ों को नष्ट करने के लिए जिसका यूज किया जाता है उसको बायोपेस्टिसाइड्स भी कहा जाता है।
तो देखिए आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि भारत में कीड़ा मकोड़ा नाशकों बायोपेस्टिसाइड्स के उत्पादन और ये उपयोग करने के लिए टेक्नोलॉजी का बहुत विकास किया जा रहा है। उनमें से एक है बैसिलस थुरिंजिस। बैसिलस थुरिंजिस एक प्रकार का कीटनाशक इंसेक्टिसाइड। ये क्या है? एक सूक्ष्म जीव है। इसको हम लोग क्या करते हैं कि एक ऐसा सूक्ष्म जीव तैयार करते हैं जो जाकर उन कीड़े मकोड़ों के वो लोग जब अपने शरीर में उस चीज़ को लेते हैं यानी खाते हैं तो वो जाकर उनके शरीर में जाकर नुकसान पहुंचा देते हैं और वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाते हैं। तो उनमें से एक जो प्रोसेस है, टेक्नोलॉजी का विकास किया गया है, उसका नाम है बैसिलस थुरिंजिस। ये एक प्रकार का कीटनाशक है जिसका उपयोग व्यापारिक उत्पादन के लिए किया जा रहा है। तो बैसिलस थुरिंजिस के बारे में हम लोग अभी देखते हैं।
बैसिलस थुरिंजिस क्या होता है, जिसको बीटी कहा जाता है, is a species of bacteria that lives in a soil, soil में जो रहता है और it makes proteins, जो एक ऐसा प्रोटीन्स बनाता है that are toxic, जो कि बहुत ज़्यादा जहरीला होता है टू सम इंसेक्ट्स, कुछ ऐसे इंसेक्ट्स के लिए जो उसको खाते हैं when eaten but not not others, दूसरों के लिए नहीं होता है, ये सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स के लिए होता है। जैसे जो प्रोटीन जो वो बनाता है वो ह्यूमंस के लिए जहर का काम नहीं करता, यानी टॉक्सिक नहीं होता है to human, because all likes जैसे जितने भी मैमल्स होते हैं हम लोग उसको अपने शरीर के भीतर उसको एक्टिवेट नहीं करने देते हैं, लेकिन जैसे ही वो इंसेक्ट के भीतर जाता है तो वो प्रोटीन क्या होता है कि वो प्रोटीन उनके लिए जहर का काम करता है और उनके ही शरीर में बने हुए एंजाइम्स को, जो कि प्रोटी प्रोटीएजेस जो नामक विकार जो एंजाइम्स होता है उसके द्वारा इसको टॉक्सिक में बदल दिया जाता है और उसके बाद ये टॉक्सिन छोटे-छोटे टुकड़े उनके टॉक्सिन फ्रेगमेंट्स में कीटों के गट्स के भीतरी दीवार में ये क्या करता है कि एपिथेलियम सेल्स के भीतर उनको जाकर धीरे-धीरे इस बंधन मतलब उसको बांध के रखता है और उसके बाद उसको धीरे-धीरे नष्ट कर देता है। कहने का मतलब यही है कि जो प्रोटॉक्सिन्स है, ये जो प्रोटीन जो बना रहा है, जो प्रोटीन के जरिए जो टॉक्सिन का काम कर रहा है, ये कीटों के मिड गट में जाकर उनको पूरी तरह से धीरे-धीरे करके नष्ट कर देता है, जो कि मैमल्स और हम हमारे शरीर में जाकर ये एक्टिवेट नहीं हो पाते हैं। ठीक है, उसी तरह से आता है आपका क्या कि जीवाणुओं की जो इस प्रकार के अनेक क्रिस्टल प्रोटीन उत्पन्न किए जाते हैं खेतों में विशेष प्रकार के खरपतवार को नष्ट करने के लिए फंगल पैथोजेंस का एक नियंत्रक बायो बायो कंट्रोल एजेंट्स का बहुत तरह से उपयोग किया जा रहा है। उसी तरह से है कि भारत में ट्राइकोडर्मा का बहुत बृहद रूप से बहुत ही बड़े पैमाने पर यूज़ किया जा रहा है। ट्राइकोडर्मा क्या, ट्राइकोडर्मा क्या होता है कि Trichoderma is a consist of many filamentous fungal strains. कुछ ऐसे फिलामेंटस जो होते हैं स्ट्रेन फंगल होते हैं, फंगाई जैसे, वो बहुत सारे इकोसिस्टम जो कि अनेक प्रकार के belonging to many various ecosystem से वो लोग बिलोंग करते हैं और ये क्या करते हैं इसका उपयोग मिट्टी में, ये मिट्टी में ही रहते हैं, मिट्टी में, और ये इनका जो उपयोग होता है ये बहुत तरह के जड़ों को विकसित करते हैं, उसके बाद से बहुत तरह से ये पौधों को पोषण प्रदान करते हैं। तो मिट्टी में रहकर इसका बहुत ही अब ट्राइकोडर्मा का इस तरह से बहुत ज़्यादा बृहद पैमाने पर इसका उपयोग किया जा रहा है, उत्पादन किया जा रहा है, और जो कि फंगल पैथोजेंस को नियंत्रण करने, जैसे कि मिट्टी में उत्पन्न सॉइल बॉन्ड जो फंगल पैथोजेंस को उसको नियंत्रण करने में और बीजों को संशोधन में इसका बहुत ज़्यादा इसका बड़े पैमाने पर यूज़ किया जा रहा है। तो हम लोग क्या समझे इस इस 4.2 से हम लोग क्या क्या जाने कि जो सूक्ष्म जीव क्या होता है और बायोलॉजिकल कंट्रोल क्या होता है, बायोलॉजिकल एजेंट्स क्या होते हैं। उसके बाद है कि आपके पास कि ऐसा बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या होता है, ट्राइकोडर्मा क्या होता है, और इसके जरिए बायोपेस्टिसाइड्स किसको कहा जाता है, वे जैव नियंत्रण कारक जो जो जिससे कीड़े मकोड़ों का नाश हो सके उसको बायोपेस्टिसाइड्स कहा जाता है। और जैव किस कीटनाशक किसको कहा जाता है, यानी कि बायो इंसेक्टिसाइड्स किसको कहा जाता है, वे सूक्ष्म जीव, देखिए वो सूक्ष्म जीव जो कीटों को नियंत्रित करते हैं उनको बायो इंसेक्टिसाइड्स कहा जाता है। ठीक है, तो अब हम लोग मिलेंगे आपसे जैव खाद या जैविक खाद यानी बायो फर्टिलाइजर्स जो 4.2 का 2 है। और मुझे उम्मीद है कि आपको इस टॉपिक में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, और यदि होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करूंगी ताकि आपको और अच्छे से भी समझ में आ सके। तो हमारे इस चैनल को देखते रहिए और, और से और अधिक लाभ कीजिए और बहुत सारे बच्चों को प्लीज़ शेयर करिए ताकि उनको भी लाभ मिल सके। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.